नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में हम जानेंगे amendment of pleadings के बारे में। प्रीवियस वीडियो में हमने देखा था कि फंडामेंटल रूल्स ऑफ pleadings क्या-क्या होते हैं, और अब हम जानेंगे कि क्या हमने जो pleading दी है court में उसको अमेंड किया जा सकता है, और अगर करना पॉसिबल है तो कैसे किया जा सकता है। ठीक है, तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। पहले हम जानते हैं अमेंडमेंट की मीनिंग। अमेंडमेंट मीन्स वैसे हमें सबको पता है कि अमेंडमेंट मीन्स चेंजेस, बट यहाँ पे क्या कहता है देख लेते हैं। Amendment of pleading means the revision of the pleadings after its submission to court for a final decision of the subject matter in dispute. जो मैटर डिस्प्यूट में है उसमें फाइनल डिसीजन आने से पहले अगर हम रिवीजन करते हैं अपनी pleading में, उसको सबमिट करने के बाद, फर्स्ट ऑफ ऑल हमने सबमिट कर दिए, चाहे अपनी प्लेंट हो चाहे रिटन स्टेटमेंट हो। अब हम चाहते हैं कि उस केस में जज साहब फाइनल कंक्लूजन निकाले, उससे पहले हम उसी को जो हमने दी थी कुछ अमेंडमेंट चाहते हैं, मतलब उसमें कुछ ऐड ऑन करना चाहते हैं या फिर उसको कुछ कोई स्टेटमेंट उसकी क्लैरिफाई करना चाहते हैं, तो हम क्या करेंगे, amendment of pleading हम उसे कहते हैं। ठीक है, उसका मतलब हो गया amendment of pleading. ये हमने इसकी मीनिंग देखी। अब देखिए, अब pleading may be revised in three ways. एक pleading को रिवाइज करने के मतलब अमेंड करने के तीन तरीके हैं। देखिए कैसे। First of all at the instance of the court, अगर court खुद ही बोल दे कि भैया आपकी pleading में ये ये मिस्टेक है, या फिर court कुछ ऐड ऑन करवाना चाहे तो वो court बोल सकती है। सेकंड इज अगर ऑपोजिट पार्टी को कुछ स्टेटमेंट है या फिर कोई भी फैक्ट है वो क्लियर नहीं है, या उसे उसमें कुछ मिस्टेक लगती है, या फिर किसी भी तरीके से वो चाहता है कि ये अमेंड हो जाए, तो वो भी court से रिक्वेस्ट करेगा, फिर उसके थ्रू भी वो अमेंड किया जा सकता है। तो एक तो हो गया court, एक हो गया ऑपोजिट पार्टी चाहे तो। Third one is amending one's own pleading. अगर हमें अपनी pleading में खुद ही कुछ एरर लगे, खुद कुछ मिस्टेक हमें मिले जिसको हम अमेंड करना चाहते हैं, तो हम खुद ही court से परमिशन लेंगे और उसे अमेंड कर देंगे। ठीक है, तो ये तीन वे हैं किसी भी pleading को रिवाइज करने की। इन तीन तरीकों से ही रिवाइज होती है, या तो court चाहे, या फिर ऑपोजिट पार्टी चाहे, या तो फिर हम खुद चाहें। ठीक है, तो चलिए अब हम जानते हैं आगे इसका पूरा और क्या प्रोसेस है और क्या पॉइंट्स है इसमें। देखिए, first is kinds of amendment. हम देख लेते हैं अमेंडमेंट कितने तरीके की है। अमेंडमेंट दो तरीके से किया जा सकता है। एक होता है कंपलसरी, जिसमें हमें करना ही पड़ेगा। ठीक है, अब देखिए कंपलसरी कैसे होगा। कंपलसरी हम उसे कहते हैं जो कि एक तो हो गया on the application of the opposite party. अगर ऑपोजिट पार्टी एप्लीकेशन लगा दे और court उसे एक्सेप्ट कर ले, तो अब हम पे कोई ऑप्शन नहीं है, हमें तो अपनी जो भी pleading है वो अमेंड करनी पड़ेगी। अब देखिए ऑपोजिट पार्टी जो एप्लीकेशन लगाती है वो भी तीन तरीके से हो सकती है। कैसे? If pleading of a party happens to be defective और incomplete, the other party may apply for particulars और further and better particulars and the same be ordered by the court. अगर ऑपोजिट पार्टी को लगता है कि ये जो ऑपोजिट पार्टी की pleading है ठीक है, उसे लगता है कि डिफेक्टिव है या फिर इनकम्प्लीट है या फिर उसे कोई भी चीज़ उसकी समझ नहीं आ रही है, तो फिर वो court को बोलेगी कि देखिए ये ये चीज़ें ऐसी है, तो court को भी अगर उसकी पॉइंट सही लगता है, वैलिड लगता है, तो फिर वो बोल देगा, court ऑर्डर कर देगा कि आप इसे अमेंड कीजिए। Second is on the basis it's being objectionable, अगर ऑपोजिट पार्टी को हमारी pleading ऑब्जेक्शनेबल लगती है, ठीक है, किसी भी वे में हो सकता है, तो फिर पार्टी फिर वही रिक्वेस्ट करेगी court को और फिर तब भी अमेंड हो सकता है, ठीक है। इसमें तीन पॉइंट है, तो इसका थर्ड पॉइंट है, ओपन हो जाओ। If plaint does not disclose any cause of action, अगर प्लेंट में कॉज ऑफ एक्शन ही डिस्क्लोज नहीं है, the defendant may make an application that the plaint be rejected. अब यहाँ पे प्लेंट स्पेसिफिकली मेंशन किया गया है, क्यों? क्योंकि यहाँ पे प्लेंट में ही तो कॉज ऑफ एक्शन होगा, तभी तो रिटन स्टेटमेंट डिफेंडेंट डालेगा, ठीक है, जो और उसमें कॉज ऑफ एक्शन अगर डिस्क्लोज ही नहीं है, क्लियर नहीं है, तो फिर डिफेंडेंट एक एप्लीकेशन लगा के बोल सकता है कि इस प्लेंट को ही रिजेक्ट कर दिया जाए, ठीक है। तो ये तीन तरीके से हमारा कौन सी pleading हमने देखी, हमने देखी है जो भी एप्लीकेशन लगाती है पार्टी, ठीक है, उससे हमने देखा था on the application of the opposite party. और अब हम इसका सेकंड तरीका जानेंगे। सेकंड वे है इसका at the instance of the court itself, ठीक है। ये कंपलसरी अमेंडमेंट होता है। कंपलसरी के दो पार्ट हमने देखे, एक अपोजिट पार्टी लगाएगी और एक court खुद बोल देगा, तो ये कंपलसरी हो जाएंगे। अब पार्टी कब कब लगाएगी अपोजिट पार्टी, उसके हमने तीन देखे, और अब हम देख रहे हैं इंस्टेंस ऑफ द court. अब देखिए court का तो कोई कुछ ऐसा कोई रूल नहीं है, court कभी भी कह सकती है। Court can pass any of the three orders, जो भी हमने ऊपर तीन ऑर्डर्स पढ़े वो उन्हें सुओ मोटो भी बोल सकती है। ज़रूरी नहीं है कि ऑपोजिट पार्टी ही उसके पास एप्लीकेशन लगाए। अगर court ने खुद ही एरर फाइंड कर लिया तो वो खुद ही सुओ मोटो भी बोल सकती है कि देखिए आपकी pleading में यही है, जो भी है आपको इसे अमेंड करना है या प्लीड करना है, ठीक है। तो ऊपर के तीनों पॉइंट्स court या तो अपोजिट पार्टी के एप्लीकेशन पे या तो फिर सुओ मोटो, और ये दोनों ही आते हैं हमारे कंपलसरी अमेंडमेंट में। अब हम आगे देखते हैं नेक्स्ट अमेंडमेंट क्या होता है। एक होता है ऑप्शनल या फिर वॉलेंटरी, वो हो गया, वो कब होगा? देखिए हमने देखा एक तो ऑपोजिट पार्टी का और एक court का, वो दोनों होते हैं कंपलसरी। अब हम ये जो देख रहे हैं दूसरा टाइप का अमेंडमेंट है, ये वॉलेंटरी और ऑप्शनल। ये कब होगा? जब हमें खुद को अपनी उसमें कुछ एरर सही करने हैं अपनी pleading में, ठीक है। If a party finds its own pleading defective और incomplete, it may itself revise it in the following two ways. अब वो देखिए दो तरीके से अपनी pleading को रिवाइज कर सकता है। कैसे? By filing further particulars with the leave of the court. Leave means permission होता है law में, ठीक है। बाय फाइलिंग फर्दर पर्टिकुलर्स, अब वो उसने pleading पहले ही दे रखी है, उसमें कुछ और फर्दर पर्टिकुलर्स वो ऐड करना चाहता है तो परमिशन ऑफ द court लेके वो न्यू तरीके से नेक्स्ट वाले को फाइल कर सकता है, और जो प्रीवियस थी वो वैसे ही एज इट इज़ रहेगी, ठीक है। And second is by amending it with the leave of the court, या तो फिर वो जो पहले वाली थी उसी को ही अमेंड करेगा और जो पहले होगी फिर वो नल हो जाएगी और जो अब नहीं होगी वही वैलिड रहेगी, उसमें अमेंड करेगा, ठीक है, कुछ ऐड करेगा, डिलीट करेगा, जो भी है वो सब करेगा, और पहले वाले में उसी में ऐड ऑन कर देगा, मतलब फर्दर पर्टिकुलर्स ऐड कर देगा। तो अपनी वाली को भी दो तरीके से अमेंड किया जा सकता है, ठीक है। तो ये हमने देख लिया पूरा का पूरा अमेंडमेंट का प्रोसेस।
और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो ज़रूर इस, इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। Okay, thank you so much, bye bye.